वेल्कम बैक नियोट्यूब चैनल नहीं कुछ ओधी रियक्शन मैं हूं नताशा बात करेंगे आपे सपना और शिवी के बारे में यह रियक्शन काफी जादा स्ट्रोंग वाला होने वाला है तो जो सपना के हेटर्स हैं हेटर्स मतलब जो उसको गंदे कॉमेंट्स करते हैं जिन को पता नहीं होता है तो नहीं हेट करने लगता है लेकिन दूसरे तरव रिद्unde सांब जो वाले हें आँ यहां से वीडियो छोड़ सकते हैं क्योंकि मैं नहीं चाते कि इनको तकलीव हो चाहेगी वीडियो देखें किKY एक बात करने शपना एषिवी के बारे में कि इससे पहले जो वीडियो आई थी उसमें स्टोरी बताई थी कि भाई क्या हुआ है अगर मैं शोट में बताओ तो यहां पर हुआ है सपना शीवी काफी अच्छे दोस्त थे और अचानक से कुछ ऐसा हुआ जो कि शोशल मीडिया पर हंगामा मच गया शीवी ने एक वीडिय कमेंट वाले बहुत आ रहे हैं और यह कमेंट वालों को सपोर्ट मिल रहा है तो मैं भी क्यों नहीं चीज ट्राइक करूं अचानक से आपको एकदम क्या हो गया जो आपने टॉंट मारना शुरू कर दिया और जो टॉंट था उसमें कितनी सच्छाई थी यह तो आपने बता तो या कुसी तरीके से तो इस तरीके से सोशल मीडिया पर कौन से रिष्टा दरगता ना मारा जाता है रहे सबको पता है इतना बेकूफ कोई नहीं है तुम जो इतनी जुरू बोलती हो लेकिन फिर भी हमने बातों का विश्वास कर लिया और विश्वास क्या है मैं बाई सोशल मीडिया पर जो दिखता है उस पर फिर बोलना पड़ता है यह हुआ यह चीजे खतम हुई अब उसके बाद में कल सपना के भाई की एक वीडियो आई सपना के भाई की वीडियो आई सपना के भाई ने एक ओडियो सुनी जो कि सपना के फोन में थी अब सबसे पहले ल तो रिकोर्डिंग रखो या ना रखो लेकिन जो वो दोस्त दुश्मन बनता है ना तो उस वक्त रिकोर्डिंग करना एक समझदार भड़ा फैसला है नहीं तो हेट इतना जाद सपना के लिए लोग कुछ फैला रहे हैं कि भाई लोग चाहे वो कितना ही सच बोलती रहती है म इसले ही तुमने डबल गेम खेला यहां पर लेकिन हुआ क्या यह कि बहुत अच्छा किया सपना ने रिकोर्डिंग रख ली और सपना ने रिकोर्डिंग अपने भाई को नहीं दी वह एडिटिंग कर रहा था मोबाइल में रिकोर्डिंग थी तो उसको मिल गई उसने बताया किस तरीके से मिली है और अगर सपना देती भीना अपने भाई को कि देख भाई मुझे गाली दे रहा है यह हुआ मेरे साथ में महां पर इसलिए मैंने महां से छोड़ा इसलिए मैं यहां हुई इसलिए तो सबना कह रही थी कि मुझे धमक्या मिल रही है धमक्या मिल रही है तुम गाली दोगे को बेश्रम लोगो भाई बोलते थे तुमको वो गाली दोगे तुम तुम्हारे घरमे मा बेन नहींगी गया इजत करना नहीं चांते एक लड़की गी तुह पता है कितनी तकलीफ में हैं या उसके उपर गुजर रिये हरत, तरीके से धोका वो लड़की सहन कर रही है। उसको समझ में नहीं आ रहा है कि कौन उसका इप्रा आए है् और तुम लोक उसी की पीट में चूरा भोक रहे हो। और क्या इल्जाम लगाया मेरा घर तोड़ने की कोशिश की बढ़काती है रियली में असलिएत क्यों नहीं बताते हो कि क्यों तुम्ने ये सब किया कि ओंतेंट क्रियेंट करने के लिए पीछे भाग गःते सपना के खर गाओं में क्यों गई भव कृज़ एपरbenchि के साथ में गई हुई है तुम क्यों गई भवाग वहां पर कौ्टेंट क्रियेंट से अब तब जो वो लड़की तुम्हें content दे रही थी सब कुछ दे रही थी तुम्हें बड़े-बड़े creator से मिलवा रही थी तो बहुत अच्छी थी लेकिन अचानक से वो इतनी बूरी हो गई घर में आग लगाने लगी तुमने क्या किया उसके घर में और नफरत किसने पैदा की लोगों के दिमाग में कितनी जाद हेट पड़ी थी उन लोगों को कि तब भी हमने सवाल उठाया था भाई ये खुद मदर्ज्रे का celebration कर रही है ये किस मुझे से दूसरे को कह रही है है कि ये भी तो अपनी में बोलती है ना मेरी बड़ी बहने बड़ी बहने बड़ी बहने यानि तुम खून के रिष्ट्र कोई लगा कोई बात नहीं कोई लेकिन इस लड़की ने तो हदी कर दी कि तुमारे घर में प्रोब्लम हो तुम सपना के ऊपर चड़ जाओ असली व भस ये छीज़े ले लो और लो वह इसमय आग लगा दिक उसने तो घर में वोल कर दिया अरे तुम अपने गर में andra को घुसा आते क्यों कि तुम लोग ने घुषें ले ऑस तो आप जा सकते थे न क्यों living शीवीने पिर भी आप वहां पोच गए और वो कितने खुश हुई सिर्फ किसलिए content create करने के लिए creators और दोस्ती करने के लिए मैं कहती हूँ आसे लोगों से जो लोग इन से connect है ना फिलाल भाई समहल के रहो कब किसी के अगर यह सपना को धोका दे सकती है ना उस लड़की ने इसका कितना पर्मोशन किया कितना पर्मोशन एक चीज सपना की मैं कहूंगी इस वक्त उसके घरवालों को बहुत ज़्यादा जो रथी की पर्मोशन करेए सपना क्योंकि उतका काम चुट गया है सपना के साथ रहने के चक्कर में सपना का सपोर्ट करने के चक्कर में बहुत अच्छा कर रहे हैं वो लेकिन फिर भी सपना ने अपने घरवालों को कभी प्रमोट नहीं किया इसको कर दिया अब बताओ जो दोस निकल जाएंगे तो फिर कौन किस पर विश्वास करेगा एक एक नाम होता था सपना और शिवी की भी दोस्ती है देखो कितनी अच्छी है लेकिन सपना ही हमेशे गुंगान गाती रही क्यों सपना ऐसे लगता रहा कि नहीं शिवी बहुत करती है सपना के लिए क्य सपना की वज़े से आप लोग मुझे जानते हैं सपना की वज़े से मैं खुद कुछ कमा रही हूं हर लड़की चाहिए उसका पति कितना ही कमा रहा हो उसके से सुराल वाले कितनी कमा रही हो हर लड़की का मन करता है कि वो केली कमाए उसके अपने खुद के पैसे हो आपको सपना ने वो स्टेंड दिया है लेकिन आपको फिर भी समझ में नहीं आ रही इतना फायदा उठाओगे गाली दोगे तुम अगर सपना की बाइचांस कहीं गलती भी थी गाली देने का हग किसको बैठता है क्या आपको इतना हग दे दिया कि आप किसी को गाली दोगे और अगर ये इंसान गलत ना होता ना तो इसके फादर कभी भी फोन करके सपना को समझाते नहीं आई होप ये किलियर हो गया कि सपना ने रिकोर्डिंग क्यों रखी ये क्यों किया वो किया दूद का जला ना चार्ज भी फुक फुक के पिता है वो सपना के साथ हो रहा है और सपना में तो ये कहूंगी आपको जब आपने अपने घरवालों के लिए इस्टेंड लिया था तुमने मम्य के खिलाफ इस्टेंड लिया था मम्य और भाई के लिए ठीक है जब तुमने सस्राल में गलत देखा जितने भी आजी अधूरी तुमने बाते बताई वो स्टेंड लिया तुमने इस लड़की ने जब तुमें पोक किया चुलो तुमें चुपा ना था तुम कुछ है भाई इनको जभी मूत और जवाब देना चाहिए ता गाली किस से बूच के दी गाली क्यों दी एक बार को बहुत लते भाई सपना और शीवी के बीच में जगड़ा हो गया बहुंकर वाला वह भी सोच सेकते लिकिन इस आदमी का बीच में बोलने का क्या मतलब बै ची शेरा मानी चाहिए तो मैं और इनके पती को भी कहूंगी अगर किसी रिष्टे का मान नहीं रख सकते न तो रिष्टा रखो भी न और जिन लोगों को सिर्फ यह दिखाई देता है कि सपना के लिए शीवी ने बहुत किया है वो सपना नहीं दिखाया है वरना आप कई घूमने भी जाते थे तो शीवी को साथ लेकर जाते थे राजीव जी के साथ जब जाते थे हरे फंक्शन में शीवी को बुलाते थे कभी शीवी की वीडियो पहले आ जाती थी सपना बात में डाती थी लेकिन कभी कुछ नहीं किया कुछ नहीं कहा सपना ने हमेशा इसक आज तुमने तना अच्छी तरीके से स्टेंट लिया है अभी तरीके से रोगव अब सपना को इस श्ट्रॉंग भाई की जुरुरत है जैसे अब बने हो ना उसकी जुर्वत है बहुत अच्छा किया तुमने ये वीडियो सामने लाके नहीं तो शीवी मैडम तो वह ये बात है कि भाई भोले से चेरे के पीछे मैं तो बहुत सीधी हूँ मैंने तो दिदिक को कुछ नहीं कहा ये नहीं करा वो नहीं करा और इनके जो कमेंट सेक्षिन में अब लोग बोलें ना अनफोलो करो अनफोलो करो अनफोलो करो exactly कर देना च्छीए क्योंकि जो इनसान किसी एक के प्रमोशन से सामने आया हो उसका फायता लेकर सामने उठाया हो उसके बाद में उसी की पीट में चुरा बोके उसी को गंदा बोले गंदा भी इतना की गालिया दे जब पता है वो अपने मतलब जो उसके लाइफ में चल रहा है उसके सबसे बूरे फेस्ट से बुज़र रही है वो सारे रिष्टे उसके दोके दिये जा रहें दोके दिये जा रहें तब तुमने यह हरकते की वा भाई मानना पड़ेगा ऐसे दोस्तों कभी किसी को न मिले ऐसे सपोर्ट कभी किसी को नी चाहिए जो शीवी तुमने किया है तुमने तो वो कर है ना तुमने तो खाना दे दे के दे दे के ताने मारे है तुम उन में से हो शेम हो नी हो अब शेरम आनी चाहिए तुमें अब भी ऐसास थोड़ा सा हो न तो या तो यह वीडियो इस तरीके के इनके खिलाफ बनाना बंद कर दो क्योंकि सपना चुपती पोग इस लड़की ने आके किया है इस ने आके किया है सिर्भ सपना के इकला फेट फैला निकले वो इसके ऊपर खुद आकर पढ़ गई क्योंकि इसके पास जो भी फोलोवर से हो सपने की हैं इसपे खुद आके पढ़ गई तो फलट गई अब इसके भाईय शपना का भाई राजना खोलता नहीं यहां पर तो यह मैंडम तो साफ निकल गई थी, सब कुछ कांड करके, तो अटाने मार मार के, पर किस पर पढ़ाता सपना पर, और यहां पर मैं बता दू कि कुछ चीज़े आप जो भी भी सामने नहीं आए, लेकिन सपना की गलती नहीं है, सपना की गलती नहीं है इन मैडम को बूरी लगी इनके हस्बेंड और यह शुरू हुए बाकी बहुत सारी चीज़े अभी सामने आने बाकी है और आएगी दिरे-दिरे फिक्र मत करो तो चलिए हम करते हैं वीडियो को एंड मिलेंगे हम नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अगर आप चैनल पर नहीं है तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक जरू कीजिएगा थैंक्यू सो मुर्ण